तो प्रश्न है, ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित बिग बैंग सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? ऑप्शन देखकर आंसर दीजिए। इसका सही उत्तर हो जाएगा option A, F George Lemaitre ने। कहीं कहीं इनका नाम खाली लेमेत्रे या फिर लेमेंटियर लिखा आता है, तो वो भी आंसर सही है। बिग बैंग घटना से तात्पर्य है कि ब्रह्मांड में अधिक संकेंद्रण की वजह से या फिर एक ही बिंदु पर अत्यधिक दाब पड़ने की वजह से एक बहुत बड़ा विस्फोट हुआ, जिससे ब्रह्मांड की उत्पत्ति हुई। अगर समझ में ना आए तो आप पूछ लीजिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर दो अक्षांशों के बीच की दूरी कितनी होती है? ऑप्शन देखकर आंसर दीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी 111 किलोमीटर। पृथ्वी पर दो प्रकार की रेखाएं होती हैं, एक अक्षांश और एक देशांतर, यानी हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने डिग्री देशांतर को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा भी कहते हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी 180 यानी 180 डिग्री देशांतर को। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, इसे आप नोट डाउन कर लीजिए ताकि एग्जाम में आपको याद रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षुद्र ग्रह निम्नलिखित में से किन दो ग्रहों के बीच पाए जाते हैं? ऑप्शन देखकर आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी मंगल और बृहस्पति। एक्चुअली क्षुद्र ग्रह मंगल और बृहस्पति ग्रहों की कक्षाओं के बीच पाए जाने वाले छोटे-छोटे आकाशीय पिंड होते हैं। नेक्स्ट है, कौन सा एकमात्र क्षुद्र ग्रह ऐसा है जिसे नग्न आंखों से देखा जा सकता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी फोरवेस्टा। बाकी सभी क्षुद्र ग्रहों को नग्न आंखों से नहीं देखा जा सकता क्योंकि उनकी दूरी अत्यधिक है, इसलिए उनके लिए टेलीस्कोप लगाने की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंदाकिनी क्या है? ऑप्शन देखकर आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए तारों के समूह को मंदाकिनी कहते हैं और इसे आकाश गंगा भी कहते हैं क्योंकि यह बहती हुई प्रतीत होती है। अगला प्रश्न है, सूर्य में ऊर्जा की उत्पत्ति का माध्यम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में देखने को मिला है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी सूर्य में नाभिकीय संलयन के कारण उसमें हमेशा ऊर्जा उत्पत्ति होती रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य से निकलने वाली सौर ज्वाला को उत्तरी ध्रुव पर क्या कहा जाता है? ऑप्शन एक आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसे ऑरोरा बोरियोलिस कहा जाता है और इसे दक्षिणी ध्रुव पर ऑरोरा ऑस्ट्रेलियस कहा जाता है। आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैली नामक धूमकेतु अथवा पुच्छल तारे का परिभ्रमण काल कितने वर्षों का है? या फिर हैली नामक पुच्छल तारा प्रत्येक कितने वर्षों के बाद दिखाई देता है?
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, यह छिहत्तर वर्षों के बाद दिखाई देता है, यानी 76। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी का औसत घनत्व कितना है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी 5.5। वैसे तो हम आपको भूगोल से संबंधित सारे महत्वपूर्ण प्रश्न पहले ही सीरीज में प्रोवाइड करा चुके हैं, लेकिन ये आपके लिए एक न्यू सीरीज है और इसमें क्वेश्चन कुछ बढ़ा के दिए गए हैं। लेकिन आपको बता दें कि इससे पिछली सीरीज में आपको सभी महत्वपूर्ण प्रश्न वैसे प्रोवाइड करा दिए गए हैं। अगर जिनके एग्जाम अभी नज़दीक हैं वो जा करके वो सीरीज़ देख सकते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल Shiksha Meri Dost पर आपको वो मिल जाएगी। अगर नहीं मिलती है तो हमें आप कमेंट कीजिए, हम आपको वो सारे नोट्स प्रोवाइड कराएंगे। और आपको हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट में भारतीय संविधान, भारतीय अर्थव्यवस्था तथा खेलकूद से संबंधित सारे महत्वपूर्ण प्रश्न और उनकी सीरीज दे दी गई है, आप जा करके देख सकते हैं। तो अच्छे से तैयारी कीजिए और पढ़ते रहिए, हमारे साथ जुड़िए ताकि आने वाले नोट्स और वीडियो आप तक जरूर पहुंच सकें। सब्सक्राइब कीजिए और फॉलो भी कर लीजिए। धन्यवाद।